Natural vegetation and wild life, इसको हम दो पार्ट में लेंगे। Natural vegetation and wild life, वनस्पति, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव। हिंदुस्तान, हम जब भी बात करते हैं, घूमते हैं, निकलते हैं, हमें पेड़ दिखता है, हमें पक्षी दिखते हैं, हमें घास दिखती है, अलग-अलग तरीके के बायोफॉर्म हमें दिखते हैं। हिंदुस्तान की बात करें या कहीं भी आप जाएं, हिंदुस्तान, लेकिन हम 12 मेगा बायोडिवर्सिटी कंट्रीज, जो बायोडिवर्सिटी जैव विविधता, बायोडिवर्सिटी जैव विविधता, हम लोग 12 कंट्रीज जो बड़ी बड़े हैं उनमें से एक है। बायोडिवर्सिटी का मतलब ये होता है कि अलग-अलग तरीके के प्लांट, अलग-अलग तरीके के एनिमल्स और विभिन्नता, और वो सारे के सारे एक जगह रह रहे हैं। अगर आपको एक जगह केवल हिरण हिरण मिल रहे हैं तो वो बायोडिवर्सिटी नहीं होगी। अगर वहां पर आपको ऑक्स भी मिल रहे हैं, लायन मिल रहे हैं, सांप मिल रहे हैं, मगरमच्छ मिल रहे हैं, वो सारी चीजें मिला के बायोडिवर्सिटी बनाती है। जब हम बायोडिवर्सिटी की बात करेंगे तो हम हिंदुस्तान 12वें नंबर पे है। भैया 12 में है, 12वें नंबर नहीं 12 में है। और अगर किस जगह पे है अगर बताऊं तो 10वां प्लेस है हमारा। अगर हम रैंकिंग करें तो दसवें, दसवीं जगह पे हैं हम। 47,000 अलग-अलग प्लांट, वनस्पति, इनकी स्पीशीज है हमारे यहां। चलिए एशिया में आते हैं। जैसे एशिया में आएंगे आप देखेंगे हम चौथे नंबर पे हैं। जैव विविधता आप देखेंगे तो हम यहां पर चौथी जगह पे हैं। तो हमारे यहां काफी विविधता है, जैव विविधता है। 15,000 ऐसे प्लांट हैं जिसमें फूल खिलते हैं, फ्लावरिंग प्लांट है। अगर पूरे विश्व के जितने भी प्लांट आप ले लें, फ्लावरिंग प्लांट, उसका 6% हमारे यहां है, उनका 6% हमारे यहां है। हिंदुस्तान के पास नब्बे हजार, नब्बे हजार अलग-अलग स्पीशीज, प्रजातियां हैं एनिमल्स की, जानवरों की। इसके अलावा हमारे पास चाहे समुद्र की बात करें, चाहे लेक यानी फ्रेश वाटर की बात करें, चाहे नमकीन पानी, बहुत सारे तरीके की मछलियां और एक्वेटिक, एक्वेटिक एनिमल है।
Natural Vegetation का मतलब क्या होता है, वनस्पति का मतलब क्या होता है, natural Vegetation का मतलब क्या होता है। इसमें एक शब्द है नेचुरल, तो हम इसको अंतर करेंगे आर्टिफिशियल के साथ। तो जो भी कंटेंट, चाहे घास हो, पौधे हो, पेड़ हो, सबको मिला लीजिए आप, जो हमारे लोगों के इन्फिल्ट्रेशन या फिर हमारे बगैर उग जाते हैं, हमें कुछ नहीं करना पड़ता उसके लिए, जो नेचुरली प्रकृति से पैदा हुए हैं, ह्यूमन एड उसमें नहीं है, ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं है। जैसे कहीं पौधे पैदा हो गए, आप जंगल में आप जाएं, वहां पर कोई आदमी नहीं उगाता, लेकिन सारी चीजें आपको मिलती है, कंदमूल मिलते हैं, अलग-अलग फल मिलते हैं। इनको हम natural Vegetation कहेंगे। नेचुरल कहां से हो गया? प्राकृतिक। ध्यान रहेगा, प्रकृति जो हमें देती है वनस्पतियां, वो प्राकृतिक वनस्पतियां हो जाती हैं। अब आप अपने घर पे आइए, आपके घर के पीछे आपने आलू उगाए हुए हैं, भिंडी लगाई हुई है, पुदीना लगाया हुआ है, ये आर्टिफिशियल नहीं है, ये नेचुरल है, नेचुरल नहीं है, ये आर्टिफिशियल है, आपने उगाया इसे। ओके, अब ऐसे natural Vegetation मतलब ऐसी प्राकृतिक वनस्पतियां जिसको इंसान ने नहीं छुआ है, नहीं छेड़ा है, उनको देखा भी नहीं है बहुत समय से, उन्हें हम वर्जिन Vegetation कहते हैं। वर्जिन यानी जिसको किसी ने कभी छुआ नहीं हो। यहां पर बहुत सारे ऐसे वेजिटेशन हो रहे हैं, अलग-अलग वनस्पतियां हो रहे हैं जिसको हमने डिस्टर्ब नहीं किया, अनडिस्टर्ब्ड है। आदमी या किसी इंसान का यहां कोई दखल नहीं है। जैसे आप अगर आप फॉरेस्ट की बात करें, ऐसे कई जगह है जहां पर इंसान नहीं पहुंचता या नहीं पहुंचा, वो वर्जिन Vegetation होगा। फ्लोरा और फौना, ये दो शब्द आप बहुत सुनेंगे, फ्लोरा और फौना। फ्लोरा जो होता है ये हम यूज करते हैं, देखिए इनके नाम से मैं बताता हूं कैसे क्या होता है। फ्लोरा कहां से आता है, एफ कहां से आता है, फ्लावर, are क्या आर होता है फ्लावर में, यस। तो फ्लावर, फ्लोरा ऐसे याद करिए आप। फ्लोरा मतलब सारे जितने भी प्लांट हो, जितने भी वहां पर पौधे हो, वहां सब जितने भी पेड़ हो, ये, ये जितने भी पेड़ पौधे होंगे उसको हम फ्लोरा कहेंगे। इस इलाके में जो मैंने अभी आपको बनाया, इसमें जितने भी पौधे पेड़ होंगे उसे हम फ्लोरा कहेंगे। और जितने इसी जगह पे जानवर होंगे, जानवर या एनिमल होंगे, वो सारे के सारे फौना में आएंगे। तो हमने एक बड़ा नाम दे दिया, सारे जो पौधे हो गए फ्लोरा में, सारे जो अब जानवर हो गए वो फौना में आ गए।
तो फ्लोरा और फौना इनको आप मिला लीजिए और जब मिला के मिक्स कर लीजिए, जो प्रोडक्ट बनेगा, मिक्सचर बनेगा, वो बनेगा बायोडिवर्सिटी। क्या बनेगा? बायोडिवर्सिटी। किसी एक समय में एक जगह पे, किसी एक समय में एक अंतराल में एक जगह पे जितनी फ्लोरा और फौना है उसे हम बायोडिवर्सिटी कहते हैं, जैव विविधता कहते हैं। तो ये जैव विविधता की हम जब बात करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो गई। तो भाई इसमें इंपॉर्टेंट क्या चीज हो गई, क्या चीजें ऐसे ऐसी होती हैं जो इस जैव विविधता के, के कारक हैं, पूरक हैं और अफेक्ट करने वाली चीजें हैं। देखिए, अब आप पहाड़ पे जाइए और आप प्लेन पे जाइए, आपको पहाड़ में जो जानवर मिलते हैं वो आपको प्लेन में वो जानवर नहीं मिलेंगे। कब मिलेंगे? क्लाइमेट, जहां पर अगर आप कश्मीर में जाएं तो जो आपको वहां पर जानवर मिलेंगे वो आपको तमिलनाडु में नहीं मिलेंगे। ठीक, ये जो मैं आपको 30 साल के अंतराल की बात बता रहा हूं, बायोडाइवर्सिटी कम से कम 30 साल से ऊपर जाइएगा तब आपको पता चलता है। पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है, इकोसिस्टम, इकोलॉजी होती है उस जगह की, वहां का एक व्यवस्था होती है, वहां फ्लोरा और फौना के बीच में जो अंतर संबंध है, इंटरडिपेंडेंस है, वो बताता है कि बायोडाइवर्सिटी कैसे होगी। एक एक करके हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। रिलीफ क्या है? रिलीफ का सीधा मतलब है पहाड़, हाइट, स्टीपनेस, ऊपर जाना, नीचे आना। जमीन, पहली चीज आती है इसमें लैंड। लैंड, जमीन कैसी है? जमीन हो सकती है फर्टाइल, ऐसी ऐसी हो सकती है जो रफ हो, ये पहाड़ी इलाका हो, अनड्यूलेटेड हो, रफ लैंड हो, हो सकता है केवल ग्रास लैंड हो, वहां केवल आपको ग्रास ग्रास मिले। तो हर एक जो अलग अलग मैंने आपको लैंड्स बताए, वहां पर अलग अलग तरीके का फ्लोरा और फौना होगा। जो ग्रास लैंड, जैसे अगर आपको एग्जांपल दूं, एक ये ग्रास लैंड है। ग्रास लैंड मतलब होता है एक बिल्कुल प्लेन इलाका जहां पर घास हो, ग्रास हो, जहां पर आमतौर पर जानवर चरते हैं। अब ये घास है, इसको कौन चरेगा, इसको कौन खाएगा? तो ये ग्रास जो है ये बिल्कुल अलग तरीके का फ्लोरा हो गया। आप कहीं और चले आइए, चलिए केरला, केरला आ जाइए। केरला में जैसे आएंगे तो यहाँ की बायोडिवर्सिटी बिल्कुल अलग है। यहाँ पर बरसात होती है 400 सेंटीमीटर से ऊपर, और उसके बाद यहाँ पर समुद्र भी है, तो इतना हरा भरा इलाका है ये। वहाँ के जीव जंतु, पेड़ पक्षी अलग होंगे।
हर चीज़ कहाँ पैदा होती है? ज़मीन में पैदा होती है, सॉइल में पैदा होती है, मिट्टी में। अब डेजर्ट में जाइए आप, मरुस्थल में जाइए, वहाँ तो बालू है, वहाँ तो बालू है, सारे मिट्टी में भी बालू है। वहाँ पर क्या पैदा होगा? कैक्टस पैदा होगा। वहाँ ऐसे पेड़ पौधे होंगे जिसमें कांटे होंगे, कांटे होंगे। ऐसी जगह जाइए जहाँ पर बड़ा गीलापन हो, मार्शी हो, यानी दलदली इलाका हो, वहाँ पर आपको क्या मिलेगा? मैंग्रोव्स मिलेंगे। मैंग्रोव्स वो प्लांट होते हैं जो दलदल में उगते हैं। पानी और ज़मीन दोनों चाहिए इनको, एक जंक्शन में पैदा होते हैं। ऐसे डेल्टा का डेल्टा जहाँ बनते हैं, नदियों के डेल्टा बनते हैं, वहाँ पर अगर हिल स्लोप है, यानी यहाँ पर पहाड़ देखिए, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ डेप्थ अच्छी खासी होती है, मिट्टी की गहराई बड़ी अच्छी होती है, तो कैनोनिकल ट्री होगी। इसका मतलब पैने जो पत्ते होंगे उनके जो उसका शेप होगा ट्री का वो ट्रायंगुलर होगा अगर दूर से देखा जाए तो। तो आप ये देखें कि अगर थार डेजर्ट पे जाएं तो वहां पर बालू मिलेगी आपको, कैक्टस मिलेगा, वहां पर वहां पर थॉर्नी कांटे वाले अलग अलग बुश होंगे। इसका मतलब एक एक ट्री आपका ऐसी जगह हो जहां बरसात बहुत हो रही हो, तो पत्ता क्या होगा? पत्ता वहां का बड़ा होगा। बरसात अच्छी है और इधर बड़ा पत्ता है और पानी चला भी गया, हवा मॉइस्चर में चेंज भी हो गया, भाप भी बन गया, तो भी पानी तो आ रहा है। लेकिन अगर राजस्थान में जाएंगे वहां पर कांटे मिलेंगे आपको, आप अफोर्ड नहीं कर सकते। ये ये जो पेड़ पौधे हैं वो यहाँ अफोर्ड कर ही नहीं सकते कि भाई हमारा पानी चला जाए। वो पानी को बचाने की कोशिश करते हैं, इसलिए वहां पर कांटे होंगे, कैक्टस है ना। तो वहां पर आपको पत्ते बड़े नहीं मिलेंगे, छोटे मिलेंगे, नुकीले मिलेंगे और उसमें कांटे मिलेंगे आपको। इसके बाद हम दूसरा जो फैक्टर है जैव विविधता का, बायोडिवर्सिटी का, वो है क्लाइमेट। क्लाइमेट यानी होता है जलवायु। अब इसमें टेम्परेचर क्या है वहां का, वहां पर सनलाइट कितनी आ रही है, सूरज कितना चमक रहा है, प्रेसिपिटेशन कितना है, चलिए मानिए बरसात कितनी हो रही है। टेम्परेचर देखिए आप, एक जगह टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, बहुत गर्म है, बहुत ज्यादा गर्म है। हिमालय रीजन पे जाइए जरा, हिमालय रीजन में यहां पर यहां पर हमेशा बर्फ गिरती रहती है। आप क्या समझते हैं कि क्या बर्फ होंगी? अगर आप बहुत कोई ऐसी ट्री देखेंगे वहां पर छोटे छोटे घास आपको मिलेंगी नहीं, हमेशा स्नो जमी हुई है वहां पर, वो जिएंगे कैसे? लेकिन अगर जहां पर टेम्परेचर अगर आप कहें मॉडरेट है, तो वहां पर अलग अलग तरीके के आपको ट्री मिलेंगे। और हवा में पानी कितना है, आर्द्रता कितना है, जमीन में पानी कितना है, जमीन में कितनी आर्द्रता है, ये सब टेम्परेचर इसे बनाता है, टेम्परेचर इसे बिगाड़ता है। अब मैं कैक्टस की बात करता हूं, लो टेम्परेचर है, हाई टेम्परेचर है तो आपको कैक्टस मिलेगा। सनलाइट की बात अगर करूं तो हम कहां से कहां तक हैं, आठ से लेकर करीबन अड़तीस डिग्री लैटिट्यूड तक हैं हम लोग। अगर हम लैटिट्यूड देखें, और कर्क रेखा जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमारे मध्य से जाती है, इसका मतलब हम अच्छे खासे टेम्परेचर पे आते हैं। हम जो है इक्वेटर के थोड़ा आसपास ही हैं, कोई ज़्यादा दूर नहीं है, तो हमारे पास गर्मी भी है। तो हर जगह सनलाइट अलग अलग तरीके की सनलाइट पड़ रही है, सूरज की रोशनी हमारे ऊपर अलग अलग तरीके से पड़ रही है। लेकिन ऊपर चले जाएं हमारे सर, सर पे हिंदुस्तान के, वहाँ सनलाइट कम होगी थोड़ी बहुत। तमिलनाडु में आ जाए बहुत ज़्यादा होगी वहाँ पर। तो सनलाइट जहाँ होगी वहाँ पर पौधों, क्योंकि उनको क्लोरोफिल उसमें जो खाना पैदा करते हैं फोटोसिंथेसिस, वहाँ पर अच्छा खासा उनको सनलाइट जहाँ मिल रही है, वहाँ पर अच्छी खासी सनलाइट मिल रही है, वहाँ पर आपको वनस्पतियाँ मिलेंगी। लेकिन सनलाइट जो है वो ऊपर वाले इलाकों में, ठंडे इलाकों में थोड़ी कम पड़ती है, तो वहाँ पर अलग तरीके से आपको पेड़ पौधे और जानवर मिलेंगे। प्रेसिपिटेशन पे आइए, बरसात। अच्छा, प्रेसिपिटेशन बरसात नहीं होती। प्रेसिपिटेशन का मतलब होता है कि किस फॉर्म में पानी में आ, हवा में पानी है, हवा में पानी है। वो हो सकता है वाटर, वो पानी हो सकता है स्नो हो सकता है, हो सकता है पाला जिसे हम कहते हैं, तुषार, तुषार, तुषारापात जानते होंगे आप। तो पानी में किस किस फॉर्म में पानी किस फॉर्म में हवा में अवेलेबल है, इसको हम ऐसा मानते हैं, इसे हम प्रेसिपिटेशन। चलिए अभी हम बरसात मान के चलें, अगर बरसात मान के चलेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली तो गिरना ही है और सब पानी ही होता है, क्योंकि सारा का सारा नीचे जब आता है तो बरसात के रूप में ही आता है। अब वो एरिया जहां पर बहुत अच्छी रेनफॉल हो रही है, बरसात बहुत अच्छी हो रही है, तो आप देखेंगे वहां वनस्पतियां बहुत अच्छी होंगी, बहुत डेंस होंगी, करीब करीब होंगी, डेंस जिसे कहते हैं, डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी पौधे पेड़ों की। ऐसी जगह जहां पर पौध पानी कम है, अभी देखिए आप यहां से देख के बता सकते हैं कि जब ये जो इलाके हैं, ये जो मैं इलाके बता रहा हूँ, बड़ी ज़बरदस्त ज़बरदस्त बरसात होती है यहाँ पर। मौसिन राम वगैरह चले जाएं आप तो वहाँ तो वहाँ वो तो विश्व के सबसे ज़्यादा बरसात होने वाले एरिया में आते हैं, वहाँ की आप वनस्पति देखिए। लेकिन अगर आप लद्दाख चले जाएं, जम्मू एंड कश्मीर, वहाँ आपको क्योंकि बरसात ही नहीं है तो आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते आपको बहुत बड़े बड़े पेड़ पौधे डेंस डेंस मिले। अंडमान निकोबार में आइए, बरसात ही होती रहती है, और इतना अगर आप हवाई जहाज से देखें नीचे तो आपको सब हरा दिखे दिखाई देगा, क्योंकि बरसात होती रहती है। तो हिंदुस्तान के तौर पे हमारे पास जो आता हुआ मानसून है और जाता हुआ मानसून है, वो जिस तरीके से बरसात पैदा करता है उससे हमारी वनस्पतियां तय होती हैं।
तीसरी बात, इंपॉर्टेंट बात, इकोसिस्टम। इकोसिस्टम, अब जैव परिस्थितिकी, यानी इसका मैं शब्द अपने आप बताऊं तो जितने जानवर, जितने पौधे, ये आपस में कैसे डिपेंडेंट है, एक फूड चेन बन रही है, कैसे हर एक जानवर का पौधों से और जानवर का जानवर से, पौधों का पौधों से क्या रिश्ता है, किस तरीके से रिलेशन हो रहा है। जैसे घास देखिए, घास को कौन खा लेगा? गाय खा लेगी या हिरण खा लेगा। अब जब ये इनका ध्यान भी हो जाएगा तो भी ये ज़मीन ज़मीन जाके बनेंगे। तो अब ये जो कार्निवोर खा, हर्बीवोर खा रहा है इसको, उसको कार्निवोर खाएगा, लायन खा लेगा, शेर खा लेगा, लेपर्ड खा लेगा, ठीक। तो एक चेन बनती है, एक प्रॉपर आप कहें लड़ी या श्रृंखला है, और ये ऊपर वाले ने बना रखा है, प्रकृति ने बना रखा है। इस इकोसिस्टम का क्या सिचुएशन है, ये भी एक कारक है किसका, फ्लोरा एंड फौना का। अगर बहुत बढ़िया अगर इकोसिस्टम है, श्रृंखला में बहुत सारी कड़ियां हैं, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे आपको वेजिटेशन एनिमल लाइफ मिलेंगी, जिसको हम बायोम कहते हैं। क्या कहते हैं? बायोम। फॉरेस्ट का इतना इंपॉर्टेंस क्यों है, क्या जरूरत है इन फॉरेस्ट की? वन, जंगल, हम क्यों बात करते हैं? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, फॉरेस्ट के लिए अलग, अलग से एक मिनिस्ट्री है, क्यों? ये रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं। इसका मतलब कि आपको फॉरेस्ट फॉरेस्ट के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप बनेंगे, अपने आप जिंदा होंगे, अपने आप चलेंगे, अपने आप मृत हो जाएंगे, फिर जिंदा हो जाएंगे। जो भी क्वालिटी है, कोई भी क्वालिटी ले लीजिए, वो हमेशा फॉरेस्ट जो होते हैं वो अपने आप जिंदाबाद रहते हैं। इससे जो एनवायरनमेंट की क्वालिटी होती है वो अच्छी हो जाती है। जंगल जहाँ भी होते हैं वहाँ खुशनुमा मौसम, माहौल और प्रकृति होती है। ये क्या करते हैं, फॉरेस्ट केवल रहते नहीं हैं, ये साथ में जलवायु का परिवर्तन करते हैं। ये सॉइल इरोजन जो होता है, ज़मीन की मिट्टी जो चली जाती है बरसात के कारण, हवा के कारण, उनको पकड़ के रखते हैं। अब देखिए यहाँ पेड़ है, पानी ऊपर से नीचे आ रहा है, एक स्टीप है, यहाँ पर जो इनकी जड़ है पेड़ों की वो पकड़ के रखती है मिट्टी को। इसका मतलब अब क्या पानी ज़मीन को ले जा पाएगा, मिट्टी को ले जा पाएगा? नहीं, नहीं ले पाएगा। हमारे पास ट्रीज है अलग अलग, यहाँ पर पानी तो इस तरीके से निकल जाएगा, पानी वो आगे जा ही नहीं सकता क्योंकि पेड़ों ने उन्हें रो रखा है। इसका मतलब ये स्ट्रीम का, नदी का, रिवर का, इनका फ्लो फ्लो जो है, बहाव भी ये सपोर्ट करती हैं या डायरेक्ट करती हैं। इसके अलावा चाहे आप मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, इंडस्ट्री की बात करें, जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं, बहुत सारी ऐसी कम्युनिटीज़ हैं, आदिवासी लोग हैं जो पूरी तरीके से इसी पे डिपेंड करते हैं। और आप क्यों भागते हैं कश्मीर, आप क्यों भागते हैं मसूरी और माउंट आबू? क्योंकि वहाँ सिनिक ब्यूटी होती है, वहाँ खूबसूरती होती है, वहाँ फॉरेस्ट होते हैं, वहाँ आपको अच्छा लगता है।
लोग जिम कॉर्बेट पार्क, ये पार्क, वो पार्क जाते हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ रिक्रिएशन के लिए जाते हैं, सुंदरता के लिए जाते हैं। वहाँ जाके हमको आनंद मिलता है, खुशी मिलती है, मन की शांति मिलती है। इसके अलावा विंड फोर्स, हवा बहुत तेज़ी से आ रही है, पेड़ है उस हवा को रोक लेती है। और टेम्परेचर, टेम्परेचर जैसे अब देखिए जितना अच्छा इसके इनके पास पेड़ पौधे के पास पानी होगा, ये एवापोरेट होगा, रेनफॉल में इसका भी इफेक्ट है। इसके अलावा जब ये इनका देहांत हो जाता है, जब पेड़ पेड़ मर जाते हैं तो ह्यूमस बना के ये ज़मीन में फ़ायदा करते हैं, मतलब ज़मीन को मैन्योर देते हैं, ह्यूमस देते हैं, यानी ये फर्टिलिटी सॉइल की बढ़ती है जब इनके इनका इनकी मृत्यु हो जाती है, और उसी से दोबारा नई वाइल्ड लाइफ, नई नई अपनी चीज़ें शुरू होती हैं। अब हार्ड वाइल्ड लाइफ देखिए, क्या शेर घर में रहता है? नहीं ना, इनको घर कौन देता है? ये पौधे पेड़ ही तो दे रहे हैं। natural Vegetation इंडिया में बहुत सारे चेंजेस आए हैं क्योंकि बहुत सारे फैक्टर हैं। प्राकृतिक वेजिटेशन, इंसान की ज़रूरत, हम चाहते हैं कि जितना से ज़्यादा जगह मिल जाए वहाँ पर हम खेती कर लें। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ लगानी है, खुदाई करनी है, खदानें खोदनी है, माइनिंग करनी है, अर्बनाइजेशन करना है, इतनी सारी पॉपुलेशन को हमें रखना है, कहीं ना कहीं इनको सेटल करना है। और हमारे पास जानवर बहुत ज़्यादा है, हम उनको छोड़ देते हैं कि वो खाओ, जितने पेड़ पौधे हैं खाओ और अपना पेट भरो। इसका मतलब कि हमारी ज़रूरतों के लिए, हमारी अलग अलग रिक्वायरमेंट्स के लिए हम इस natural vegetation का दोहन कर रहे हैं, हम इनका शोषण कर रहे हैं, शोषण कर रहे हैं। जैसे पैस्चर्स हो गए, ओवर ग्रेजिंग, हमें बकरा चाहिए खाने के लिए, हमें मुर्गा चाहिए, हमें और जानवर चाहिए, तो उनको हम छोड़ देते हैं कि जाओ ग्रेज करो, हम उसके बाद जब तंदुरुस्त हो जाओगे तो हम आपको खाएंगे। तो ये अलग अलग टेम्परेचर कैरेक्टरिस्टिक्स है अलग अलग वनस्पति जोन्स की। जब वेजिटेशन जोन ट्रॉपिकल होता है, अगर ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल जोन है तो यहाँ पर देखें कि जो mean mean annual temperature, average temperature दिखाया गया और मीन टेम्परेचर जनवरी में दिखाया गया है। यहाँ पर फ्रॉस्ट नहीं होता, फ्रॉस्ट यानी पाला वाले की ज़रूरत नहीं होती है, नहीं पड़ते यहाँ पे। सब ट्रॉपिकल में आएंगे तो 17 से 24 डिग्री और टेम्परेट में आएंगे 7 से 17 डिग्री। यहाँ पर फ्रॉस्ट होता है, मतलब पाला भी पड़ता है और बर्फ़ भी गिरती है। अल्पाइन, अल्पाइन जहाँ पर होगा ट्रॉपिकल, जैसे मैं पहाड़ों का इलाका बताता हूँ आपको, शिमला के ऊपर चले जाइए, वहाँ पर स्नो गिरेगी, स्नो यानी कि बर्फ़ गिरेगी। प्रेसिपिटेशन, जैसे मैंने आपको बताया, हम लोग डिपेंडेंट हैं मानसून पे, आती है जाती है मानसून की अवस्थाएं, और उससे बहुत फ़र्क पड़ता है किस जगह पे बरसात हो रही है, किस जगह कम बरसात हो रही है।
हम कर क्या रहे हैं? जैसे मैंने आपको यही बताया कि फॉरेस्ट बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये सारी चीज़ें देते हैं, ये क्लाइमेट को कंट्रोल करते हैं, ये सॉइल इरोजन को ख़त्म करते हैं, बचाते हैं, और जो स्ट्रीम है नदियों का ये रास्ता तय करते हैं, इंडस्ट्रीज़ को बहुत सारी चीज़ देते हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट जो होते हैं, यानी कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो फॉरेस्ट पे डिपेंड करती हैं कई सारे काम के लिए। इसके अलावा हम अर्बनाइजेशन चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमें अलग-अलग जगह मिल जाए ताकि हम बिल्डिंगें खड़ी कर सकें, लोगों को बसा सकें, और फिर उसके बाद हम ओवर ग्रेजिंग करवा रहे हैं, जानवरों को भेज रहे हैं, छोड़ दे रहे हैं ताकि वो चीज़ें खा जाएं। अब बात आती है टाइप्स ऑफ Vegetation, वनस्पति के प्रकार। जैसे मैंने बताया अलग-अलग कारकों के कारण अलग-अलग जगह पर आपको विभिन्न प्रकार की प्रजातियां मिलेंगी वेजिटेशन की, वनस्पति की। तो हमारे देश में कौन-कौन सी प्रजातियां हैं, कौन-कौन सी वेजिटेशन हमें मिलती हैं, इसमें पहली है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, फिर है ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, फिर है tropical thorn forest and scrubs, फिर है माउंटेन फॉरेस्ट और मैंग्रोव फॉरेस्ट्स। ये पांच टाइप के वर्गीकरण हैं अलग-अलग जो वेजिटेशन वनस्पति प्रकार हमारे देश में मिलते हैं। तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट क्या है, नाम देखिए, ट्रॉपिकल मतलब ट्रॉपिकल रीजन, लैटिट्यूड ट्रॉपिकल में मिलेगा आपको। एवरग्रीन मतलब हमेशा ग्रीन रहेगा, एवरग्रीन हमेशा यंग रहेगा, एवरग्रीन रहेगा, राइट। अगर आप हवाई जहाज में होंगे और हेलीकॉप्टर में रहेंगे तो हमेशा आपको ट्री कवर दिखाई देगा, हरियाली दिखाई देगी यहाँ पर इन इस तरीके के जंगलों में, इस तरीके के वन में। और ये जो फॉरेस्ट है इनका ये क्यों एवरग्रीन रहते हैं, हमेशा क्यों इसमें हरियाली रहती है, ये वहाँ होते हैं जहाँ पर हैवी रेनफॉल होती है, मतलब बरसात बहुत हैवी होती है, बरसात बहुत ज़्यादा होती है, अच्छी खासी होती है। तो इसीलिए यहाँ पर आपको हमेशा यंग या कहें हमेशा हरी हरियाले फॉरेस्ट मिलेंगे। तो वेस्टर्न घाट हो गया, लक्षद्वीप के आइलैंड हो गए, अंडमान निकोबार आइलैंड हो गए। इसी तरीके से असम का अपर पार्ट ले लीजिए, तमिलनाडु का एक जो कोस्टल पार्ट है वो ले लीजिए। ये मैं इलाका जो दिखा रहा हूँ आपको, ये केरला, केरला वाला इलाका है, क्योंकि साउथ वेस्ट मानसून यहाँ से आता है और उसके पहले जस्ट लक्षद्वीप है, तो ये दोनों इलाके कवर करता है।
फिर जब सितंबर अक्टूबर में आ जाइए, वापस जब आता है तो यहाँ पर कोरोमंडल तट पे, तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पे बहुत बरसात होती है, यहाँ पर आपको हरियाली मिलेगी। ये जो आसाम का है इसका ऊपर का पार्ट ले लीजिए इस एरिया में, और फिर शिलोंग का तो खैर मानसून से मिलता ही मिलता है हमको, मेघालय में शिलोंग है, फिर मौसिनराम वगैरह है। तो यहाँ पर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेंगे। जो अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, वो तो खैर आइलैंड का ग्रुप ही है, वहाँ हमेशा बरसात होती रहती है, पानी भाप बनता रहता है और, और क्योंकि पहाड़ इलाका है वो, तो वहाँ बरसता रहता है वो, तो हमेशा आपको बरसात वहाँ मिलती रहेगी, होती रहती है। अब कौन सा इसका नंबर अगर दिया जाए तो 200 सेंटीमीटर से ऊपर अगर बरसात हो रही है, 200 सेंटीमीटर से ऊपर बरसात होती है, वहाँ पर आपको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेंगे। और जो यहाँ पर पेड़ है वो बड़ी लंबी लंबी हाइट तक जाते हैं, यानी काफ़ी ऊंचाई तक जाते हैं। इसमें अलग अलग लेयर बन जाते हैं, कुछ छोटे पेड़, फिर थोड़ा बड़े, फिर मीडियम, फिर बहुत बड़े हुए। तो इसमें अलग अलग देखें आप, श्रब लेयर है एक, कुछ यंग ट्रीज हैं, ये कैनोपी लेयर आप देख रहे हैं, ऐसे इमर्जेंट लेयर आ रही है। तो आप 60 मीटर तक, ये 60 मीटर बहुत लंबा एक डिस्टेंस होता है, तो साठ, 60 मीटर तक यहाँ पर आपको पेड़ मिलेंगे इस इलाके में, एवरग्रीन फॉरेस्ट में। ये जो फॉरेस्ट है इसमें हमेशा हर चीज़ मिलेगी, मतलब ऐसे नहीं केवल पेड़ ही पेड़ मिल रहे हैं, यहाँ पर आपको श्रब्स भी मिलेंगे, क्रीप्स, क्रीपर्स भी मिलेंगे। क्रीपर होते हैं लताएं, लताएं, यानी ये मल्टी लेयर्ड स्ट्रक्चर है, क्योंकि वार्म भी है यहाँ पर और वेट भी है, हल्का गर्म भी है और गीला भी है, पूरे साल भर ये चलता रहता है। तो आपको सारी चीज़ें यहाँ मिल जाएंगी। हमेशा ग्रीन रहता है, हमेशा ग्रीन रहेगा। अब मैं आपको कुछ ये बताता हूँ कि मान लीजिए फॉरेस्ट है, कुछ ट्रीज, क्योंकि पूरा भरा हुआ है, डेंस फॉरेस्ट है, पूरा भरा हुआ है। अब कुछ ट्रीज हो सकता है कि अपनी ट्रीज शेड कर दें, हो सकता है कुछ हो जाए, अपने पत्ते गिरा दें, लेकिन वो इतने ज़्यादा डेंस है, आपको ऐसा लगेगा कि ये अभी भी हरि हरित है, हरियाली है यहाँ पर। तो कमर्शियली इंपॉर्टेंट ट्रीज इस जगह पे क्या-क्या मिलती हैं, जिसको ट्रेडिंग पर्पज से, व्यावसायिक तौर पे जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जिसकी खरीद फरोख्त होती है, जिससे पैसा मिलता है, एबनी हो गया, महोगनी, रोजवुड, रबर और चिनकोना। चिनकोना। तो ये फिर से समझिए, ebony, mahogany, rosewood, rubber, cinchona, ये कमर्शियली बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे ट्रेडिंग होती है, पैसा मिलता है।
और ये जो इलाके मैंने बताए वहाँ पर जानवर कौन कौन से मिलते हैं, या ये कहें कि जो प्रजाति है फौना, तो मंकी है, लेमूर है, डियर है, बर्ड्स भी बहुत अच्छे हैं यहाँ पर, ज़्यादा हैं। इसमें बैट, स्लॉथ, स्कॉर्पियन ये सब मिलेंगे आपको, और मतलब आपको सरपेंट रेप्टाइल भी मिलेंगे। तो ज़रा जगह बता दूं मैं आपको, ये इलाके जिसमें डार्क ग्रीन दिख रहा है ये टॉप ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है। ये इलाका हो गया, ये आपका ये इलाका हो गया नॉर्थ ईस्ट का जो निचला इलाका है, यहाँ पर अच्छी खासी बरसात होती है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। अगली जो बात की जाएगी वो है ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट की। पहले ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, इसका मतलब क्या हुआ? ये जो इलाके हैं, अब ये देखिए हल्का जैसे फिरोजी ग्रीन जो है, हल्का ग्रीन समझे, ये ये इलाके हैं जहां पर ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट। तो हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा इलाका है जहां पर हमको ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट मिलते हैं। देखा आपने जो मैंने मार्क किए अभी, तो इनको मॉनसून फॉरेस्ट कहा जाता है। ये ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट को हम मॉनसून फॉरेस्ट भी कहते हैं। बहुत बड़ा एरिया है हिंदुस्तान का जहां पर अगर बरसात या रेनफॉल देखें पूरे साल में 200 सेंटीमीटर से लेकर 70 सेंटीमीटर, मतलब 70 से 200 मान लीजिए, इस रेंज में बरसात होती है, वहां पर ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसकी ये होती है कि ये पत्ते गिराते हैं। यहाँ के जो पेड़ होते हैं इस फॉरेस्ट में, वन जंगल में, ये अपने पत्ते 6 से 8 वीक के लिए, जब बहुत ज़्यादा ड्राई समर का समय होता है, बहुत गर्मी होती है और ड्राई होता है, उस समय ये अपने पत्ते गिरा देते हैं 6 से 8 हफ्ते के लिए। अब इसमें से आप ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट को दो भाग में और डिवाइड करते हैं। एक होता है मॉइस्ट और एक होता है ड्राई। तो एक है मॉइस्ट ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट और एक है dry tropical deciduous forest. Moist का मतलब क्या होता है? मॉइस्ट मतलब थोड़ा गीलापन, थोड़ा गीलापन। ड्राई मतलब सूखापन। तो यहां पर ट्रसी, जैसे मैंने बताया कि 70 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर तक बरसात के बीच में आते हैं। तो जब 200 से लेकर, या कहें 100 से शुरुआत करते हैं, लोअर से शुरुआत करते हैं, 100 से लेकर 200 तक सेंटीमीटर तक बरसात होती है तो मॉइस्ट हो गए वो। 70 से लेकर 100 तक, 70 से 100 ड्राई, 100 से 200 मॉइस्ट।
ये मॉइस्ट डेसिडुअस थोड़ा गीलापन होगा क्योंकि यहाँ पर बरसात थोड़ी ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया दो रेंज हो गए इसके, ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, फिर से मैं थोड़ा रिपीट कर रहा हूँ, थोड़ा ये दिमाग में आपके बैठ जाए। 70 से लेकर 200 तक जहां बरसात होती है वो है ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट। ये अपने पत्ते 6 से 8 वीक में गिरा देते हैं। दो भाग में डिवाइड करेंगे, मॉइस्ट और ड्राई। दो भाग में डिवाइड करेंगे, मॉइस्ट और ड्राई। 100 से लेकर 200 तक मॉइस्ट डेसिडुअस, उसके बाद जब 70 से लेकर 100 तक अगर बरसात हो रही है सेंटीमीटर तो ड्राई हो गया। ये दो भाग में डिवाइड कर दिया। तो 200 से 100, जैसे मैंने कहा कि मॉइस्ट और ड्राई, अब इनकी क्या प्रॉपर्टीज है, इसमें इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, क्यों इनकी जो पेड़ पेड़ है यहाँ जो प्रजाति मिलती है थोड़ा अलग होती है, क्योंकि मॉइस्ट और ड्राई में थोड़ा अलग अलग हो जाता है ना, क्योंकि मौसम अलग अलग है यहाँ पर, कहीं बरसात ज़्यादा है कहीं कम का है। तो उसके लिए अगर आप एक एक करके देखें, यहाँ जैसे मैंने आपको बताया कि वो इलाके जाइए आप जहाँ पर दो भाग है, जहाँ पर ज़्यादा बरसात हो रही है 100 से 200 हो रही है, वो अलग इलाके हो गए, और 70 से लेकर 100 तक ये अलग इलाके हो गए। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो गए, जो हिमालय के फुट हिल्स है, झारखंड, वेस्ट उड़ीसा, छत्तीसगढ़, और ईस्टर्न स्लोप जो है वेस्टर्न घाट्स के, यहाँ पर आपको ये कौन से इलाके हो गए, मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट के, मॉइस्ट। तो ट्रॉपिकल डेसिडुअस यहां पर फिर से समझिएगा, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, हिमालय के फुट हिल्स, झारखंड, वेस्ट उड़ीसा, छत्तीसगढ़, और जो ईस्टर्न स्लोप है वेस्टर्न घाट के, क्योंकि वहां बरसात आके आती है, और जो वेस्टर्न घाट का जो वेस्टर्न इलाका है, तो वेस्ट और ईस्ट देखिए, अगर वेस्टर्न इलाका का तो वे, वेस्टर्न जब ईस्टर्न स्लोप में तो बरसात हो जाती है, वेस्टर्न में नहीं होती वेस्टर्न घाट के। तो यहाँ पर टीक है सबसे बड़ा, सबसे डोमिनेंट स्पीशीज है फॉरेस्ट का। और कमर्शियली इंपॉर्टेंट अगर देखें तो बम्बू है, साल है, शीशम है, सैंडलवुड है, खैर, कुसुम। और इसके अलावा जो दूसरा पार्ट है, फिर एक और बताऊँ, कुसुम और अर्जुन और मलबरी भी यहाँ पर। ये ड्राई डेसिडुअस जो हो गया 100 से लेकर 70, तो यहाँ पर जो पेनिनसुलर प्लेटू है हमारा, यानी आप नर्मदा नदी के नीचे आइए, ये पेनिनसुलर प्लेटू है, पठार, और यहाँ पर आप थोड़ा ऊपर और जाइएगा, जो बिहार और उत्तर प्रदेश के कुछ ऐसे प्लेन्स हैं वहाँ पर होता है। अब यहाँ पर टीक, साल, पीपल और नीम उगता है। बहुत बड़ा जो एरिया है उसको हटा दिया गया है, कल्टीवेशन होती है, खेती होती है यहाँ पर, और ग्रेजिंग होती है, यानी जानवर वहाँ चरते हैं। जो एनिमल्स हमको यहाँ मिलते हैं वो है lion, tiger, pig, deer, elephant और बहुत सारे बर्ड्स हैं, बहुत सारी लिजर्ड्स हैं, स्नेक है, टॉर्टोइजेस हैं, वो सब यहाँ आपको मिलते हैं। तो ये दो पार्ट हो गए। अब हम आ गए ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट और स्क्रब्स पे। ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट और स्क्रब, इसकी पिक्चर से आपको क्लियर समझ में आ रहा होगा कि कांटेदार चीजें हैं यहाँ पे। ये जो ट्री है, ये जो पेड़ है या फिर यहाँ पर श्रब्स है, इसमें एक तो दूरी दूरी पे है, एक बहुत डेंस नहीं है, दूरी दूरी पे है, क्योंकि ये जो रीजन है यहाँ पर बालू ज़्यादा है। अगर मिट्टी भी है तो वो बालू वाली मिट्टी है, बलुआ मिट्टी कहते हैं इसको। जो लीव्स है वो बहुत पैनी हो, मतलब छोटी होंगी। वो छोटी इसलिए होंगी, बबूल का पेड़ आपने देखा होगा, वो छोटी इसलिए होती है क्योंकि इनको पानी बचाना होता है। और यहाँ पर जो भी बन रहा है, इनके रूट जो होती है, इनकी जो जड़ें होती हैं बहुत लंबी जाती हैं। लंब, लंबी इसलिए जाती हैं क्योंकि उनको पानी की आवश्यकता होती है। ऐसा नहीं कि एक ही जगह जड़ होती है, जड़ी लंबी जड़ें लंबी लंबी होती हैं, जैसे बहुत सारे हाथ होते हैं, एक समझ एक तरह समझ लीजिए। तो ये जो एरियाज़ है, ये वाइट रीजन देख लीजिए, ये जो वाइट रीजन है, ये वाइट रीजन पे आपको इसी तरीके का, क्योंकि पानी यहाँ पर कम है, यहाँ बरसात कम होती है, और बरसात कम होती है इसीलिए ये जो आप जो मैं पेनिनसुलर रीजन बता रहा था नीचे वाला, अब इन इलाकों में वाइट, ये वेस्टर्न घाट क्यों है, यहाँ पर क्यों है, क्योंकि वेस्टर्न घाट है। तो वेस्टर्न घाट पानी को रोक तो लेता है, जब पानी आपके मानसून से आ रहा होता है तो वहाँ बरस जाता है, लेकिन वेस्टर्न घाट के दाएं हाथ पे जो आप ये इलाका देख रहे हैं, यहाँ पर वहाँ पर वो पानी पहुँच ही नहीं पाता है, तो इसलिए वहाँ पर ड्राई एरिया हो जाता है। तो ये आपको वहाँ मिलेगा जहाँ पर 70 सेंटीमीटर से कम बरसात होगी। ऐसी जगह जहाँ पर 70 या 70 से कम बरसात होगी, वहाँ पर आपको फॉरेस्ट या स्क्रब्स मिलेंगे। यहाँ पर जो प्राकृतिक वनस्पतियाँ हैं उसमें थॉर्नी ट्रीज, बुशेस हैं, मतलब कांटेदार, एकेशियस है, पाम्स और यूफोर्बियास, कैक्टाई, कैक्टी मतलब कैक्टस के फॉर्म हो गए, और पाम हो गए। और इस तरीके से जैसे हमने बताया था कि ट्रीज जो है, पेड़ पौधे काफ़ी दूर दूर तक होंगे और इनकी जो जटाएँ होंगी, इनकी जो जड़ें होंगी बड़ी लंबी होंगी और ज़मीन के बहुत अंदर तक गई होंगी, क्योंकि इनको पानी चाहिए होता है। अगर ये नहीं करें, ये अगर फॉर्मेशन नहीं होगा तो पानी नहीं मिलेगा इनको।
और जो स्टेम्स हैं इनके, मतलब इनकी जो तने हैं वो सकलेंट टू कंजर्व वाटर, मतलब बहुत इस तरीके से फॉर्मेशन है इसका, बायो में आप पढ़ेंगे, पानी कंजर्व करके रखते हैं। थिक और स्मॉल एक तरीके से समझ लीजिए, लीव्स, जो लीव्स है पत्ते इसके थिक और स्मॉल है, ताकि इवॉपरेशन कम से कम हो सके पानी, क्योंकि अगर उड़ जाएगा तो पत्तियां सूख जाएंगी। यहाँ पर पानी सेव करना है, पानी बचाना है। यहाँ पर जो एनिमल्स आपको मिलेंगे उसमें चूहे हैं, रैबिट है, खरगोश, fox, wolf, tiger, lion, wild ass है, घोड़े हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट ऊंट, ऊंट। अब माउंटेन फॉरेस्ट को आप याद रखिएगा, माउंटेन फॉरेस्ट को लेके, ठीक। ये माउंटेन नहीं है, ये माउंटेन है, लेकिन है ये वैसे ही। अब इसको मैं एक एक करके एक एक लेवल पे लेके जाऊंगा आपको कि हम ज़मीन से पहाड़ की तरफ चल रहे हैं। अब ये कहाँ कहाँ है इसका इलाका देख लीजिए। ये जो माउंटेन फॉरेस्ट है ये किस किस इलाके में मिल रहे हैं। यहाँ पर जो फ्लोरस, ये जो ये स्पार्कलिंग या कहें फ्लोरोसेंट ग्रीन जहाँ देख रहे हैं ना, वहाँ वहाँ है आपके, ठीक। जहाँ माउंटेन बहुत बड़े हों वहाँ मिलेंगे। आप माउंटेन्स हैं हमारे यहाँ, नीचे भी हैं, लेकिन वहाँ नहीं, मैं वहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब बड़े बड़े होने चाहिए। मैं आपको इसकी मीटर, मीटर का लेवल बताऊंगा। पिक्यूलरिटीज़ क्या है, माउंटेन फॉरेस्ट जो होते हैं ये धीरे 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 आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर वेजिटेशन धीरे धीरे हाइट के हिसाब से चेंज होती है, यानी ट्रॉपिकल से लेकर टुंड्रा तक जाती है, ट्रॉपिकल से। अब ये इसको ध्यान रखिए, आप नीचे खड़े हैं और आप, आप पहाड़ी पे चढ़ रहे हैं, ठीक, बहुत ऊंची पहाड़ी है, वहाँ पर चढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर एक सक्सेशन देखिए, चार जो पेड़ देख रहे हैं, नीचे क्या है, बीच में क्या है और सबसे ऊपर क्या है। तो जैसे आप बढ़ते रहते हैं तब आप देखेंगे, अगर आप कभी देहरादून से मसूरी जाएं तो देहरादून के पेड़ आपको अलग दिखाई देंगे, लेकिन जब मसूरी तक पहुंचते पहुंचते आपके पेड़ वहां के बिल्कुल चेंज हो जाएंगे, इस तरीके से हो जाएंगे। तो हज़ार से लेकर दो हज़ार मीटर तक जब आपने यात्रा की, आप पहाड़ के ऊपर चढ़े, तो यहाँ पर टेम्परेट टाइप फॉरेस्ट मिलता है। यहाँ पर आपको एवरग्रीन बड़े लीफ वाले ट्रीज मिलेंगे, ओक्स हो गया, चेस्टनट हो गया। थोड़ा और ऊपर जाइए, पंद्रह सौ से तीन हज़ार आप चढ़े, यहाँ पर टेम्परेट फॉरेस्ट है, यहाँ पर आप अब अपनी हाइट बढ़ा दी, अब कॉनीफेरस हो गए। कॉनीफेरस मतलब जो ट्रायंगुलर शेप है, पाइन है, देवदार है, सिल्वर फिर है, स्प्रूस है, सिडार है, ये आपके पंद्रह सौ से लेकर तीन हज़ार हो गए। थोड़ा और ऊपर जाइएगा, थोड़ा और ऊपर चले जाइए। अब होता यह है कि इस जगह पे आपको हायर एलिवेशन पे आपको ग्रासलैंड भी मिलेंगे, मतलब प्लेन इलाका भी मिलेगा, ऐसे नहीं हमेशा पहाड़ मिलता है, ग्रासलैंड भी मिलता है आपको। अब अगर आप 3600 मीटर के ऊपर चले चलेगा मीन सी लेवल से, तो यहाँ पर अल्पाइन Vegetation मिलेगा, सिल्वर फेर, जूनिपर्स, पाइन्स, बर्चेस, ये ट्री भी यहाँ मिलेंगे। अगर आप वहाँ चले गए जहाँ पर अब स्नो जमी रहती है, स्नो मतलब स्नो शुरुआत हो गई, तो वहाँ पर पूरे पेड़ बढ़ नहीं पाते हैं, तो वहाँ पर श्रब्स होंगे, स्क्रब्स होंगे, और वो मिलेंगे जाके ग्रास लैंड से, जहाँ पर जो नोमैडिक ट्राइब्स होती हैं, यानी आदिवासी जो होती है नोमैडिक, वो गुज्जर्स और बकरवाल्स, आपने सुना होगा बकरवाल्स, ये लोग यहाँ पर ग्रेजिंग करवाते हैं, यानी कि अपने गाय जो कैटल होते हैं, गाय भैंस बकरी को चरवाते हैं। और ऊपर चले जाइए हायर हायर ऑल्टीट्यूड पे, तो मोजेस और लिचन्स मिलते हैं यहाँ पे। और क्या क्या आपको कॉमन एनिमल मिलते हैं, जैसे कश्मीरी स्टैग हो गया, कश्मीरी महामृग, spotted deer, wild sheep, jack rabbit, Tibetan antelope, yak, snow leopard, squirrels, shaggy horn, wilder ibex, bear, rare red panda, sheep, goat. लेकिन सब बड़े बड़े बालों के मिलेंगे सब, क्योंकि ठंडा इलाका है ना, वहाँ सब आपको कुत्ते भी जो मिलेंगे उनके बड़े बड़े बाल होंगे वहाँ पे, ठीक। नीचे आप देखें, अगर कोई, अगर झांसी में आप कुत्ता देखेंगे तो उसके बाल कम होंगे। अगर आप वहाँ चले जाएंगे हाइट पे कश्मीर, तो वहाँ पर जो भी कुत्ते भी मिलेंगे उनके भी बड़े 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 बाल होंगे, क्योंकि एक्सट्रीम वेदर कंडीशन में जीना है उनको। अब आ जाइए आप मैंग्रोव फॉरेस्ट पे। मैंग्रोव फॉरेस्ट, ये मैंग्रोव नाम ही बता रहा है कि ऐसे ये मैंग्रोव पे बेस्ड है। मैंग्रोव क्या है, अब देखिए ये जो ट्री है ये आधा ज़मीन में है, आधा पानी में है। इसकी लटाएं मतलब इसके जो रूट्स है पानी में है, कुछ रूट्स इसके मतलब इसके सॉइल भी है, और उसके बाद ये ज़मीन पे भी है। तो बाल, क्योंकि बालू सैंड होता है उसमें ये जीते हैं। ये जो ट्री है ये इस तरीके से बढ़ते हैं। मैंग्रोव ट्रीज, और ऐसे बहुत सारे ट्रीज हो गए तो उसको हम कहेंगे मैंग्रोव फॉरेस्ट। बहुत कम इलाकों में है लेकिन है। ये जो इलाका है, ये जो मैं अब दिखा रहा हूँ अभी आपको, ये मैंग्रोव का इलाका है। मैंग्रोव, यहाँ पर आपको ऐसे पेड़ मिलेंगे जो ज़मीन पे भी दिखाई दे रहे होंगे और पानी में भी दिखाई दे रहे होंगे आपको। ख़ास तौर पे अगर आप अंडमान निकोबार इलाके में जाएंगे वहाँ पर भी आपको काफ़ी मैंग्रोव फॉरेस्ट आपको दिखाई देंगे, ठीक। तो मैंग्रोव फॉरेस्ट हो गई ये। ये जो फॉरेस्ट है वो हमेशा कोस्टल रीजन में मिलते हैं, जहाँ पर मड हो, मतलब गाद हो, मिट्टी हो, सिल्ट हो, यानी जिसे हम कहते हैं दलदल टाइप कुछ चीज़ें हो, और पूरा का पूरा ज़मीन में, मतलब उसमें नहीं होता पानी में, जम, कुछ कुछ गाद वाद होगा वहां पर जमेगा। मैंग्रोव्स आप देखेंगे जहां पर बहुत सारे पूरा का पूरा इसकी जो लटाएं होंगी, रूट्स होंगी, वो ज़मीन के अंदर होंगे। ये आपको डेल्टाज में मिलेगा, ख़ास तौर पे जो डेल्टा बनाती है ना, क्योंकि वहाँ पर मिट्टी बड़ी एक तो फर्टाइल होती है और वहाँ पर पानी की व्यवस्था होती है, बहुत अच्छी पानी वहाँ पर आता है। तो जो जो डेल्टा रीजन्स है वहाँ पर आपको गंगा हो गई, महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी। एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट है सुंदरी ट्रीज वाला सुंदरबन। गंगा ब्रह्मपुत्रा का डेल्टा जो बांग्लादेश में है वहाँ पर सुंदरी ट्रीज है, एक बहुत अच्छा हार्ड टिम्बर लकड़ी प्रोवाइड करती है वहाँ। और इस इलाकों में मैंग्रोव फॉरेस्ट में पाम, कोकोनट, कोयरा, अगर ये भी इस डेल्टा में उगता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रॉयल बंगाल टाइगर, ये सबसे बड़ा एनिमल है, बढ़िया एनिमल है। इसके अलावा टर्टल, क्रोकोडाइल, घड़ियाल, स्नेक, ये भी यहाँ मिलता है आपको। बांग्लादेश का जो चिन्ह है उसमें हमने हमेशा आपने शेर देखा होगा, शेर ब्रह्मपुर जो क्रिकेटर भी हैं जो पहनते हैं कपड़े, उसमें आप शेर देखेंगे। रॉयल बंगाल टाइगर होता है, इसीलिए उसका नाम है यहाँ पे। ये इलाके मैंने आपको दिखाए, कुछ आपको थोड़ा सा अलग अलग वेजिटेशन को एक बार और दिखा दूं कि ये अलग अलग वेजिटेशन है जिनकी हम बात कर रहे हैं। अलग अलग टेम्परेचर के हिसाब से, अलग अलग क्लाइमेट के हिसाब से आपको अलग अलग जगह इस तरीके की वनस्पतियाँ मिलेंगी। और फॉर्चुनेट बात यह है कि हमारे देश में ये सारी की सारी चीज़ अवेलेबल है। मरुस्थल भी है, मैंग्रोव भी है, डेसिडुअस भी है, कॉनिफेरस भी है, टुंड्रा भी है, ट्रॉपिकल भी है, सारी तरीके की चीज़ें। ये मैं एक बार और दिखाना चाहूँगा, ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हो गए, ये वाला इलाके, ये सारे tropical dark green, tropical evergreen हो गए, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हो गए। 200 से 200 से ऊपर जब बरसात हो, 200 सेंटीमीटर या उससे ऊपर की बरसात हो। उसके बाद ट्रॉपिकल डेसिडुअस पे आए आ जाए। हिंदुस्तान के कई ऐसे पार्ट हैं, बहुत सारे पार्ट हैं जहाँ पर आप मानसून फॉरेस्ट देखते हैं। ये अपने 6 से 8 वीक तक वीक तक अपने पत्ते गिरा देते हैं। फिर माउंटेन फॉरेस्ट पे आ जाइए, यहाँ पर माउंटेन फॉरेस्ट है, ये जो हाइट है, एलिवेशन अच्छी खासी अल्टीट्यूड एलिवेशन पे आपको ये मिलेंगे, आप इनको पाएंगे। हाइट के हिसाब से पेड़ भी चेंज होते हैं, प्रजातियां चेंज होती हैं। फिर आप आ जाइए मैंग्रोव पे, ये इलाके हो गए मैंग्रोव पे। ख़ास तौर पे जो डेल्टा इलाके होते हैं वहाँ आपको मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलेंगे। ये आपकी मेन प्लेसेस हो गई। उसके बाद ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट, ये जो पानी जिनके पास वाकई में कम है, 70 सेंटीमीटर से भी और उससे कम पानी जहाँ आता है, वो इलाके हो गए जहाँ पर आप ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट आपको मिलेंगे। और दाएं हाथ पे आप जो चित्र देख रहे हैं उनमें से भी आपको क्लियर हो रहा है कौन सी चीज़ कहाँ मिलती है, आप उसको रिलेट भी कर सकते हैं।
तो जो ट्री है, बुशेस हैं, लीव्स हैं, लताएं हैं, वो सारी natural Vegetation हिंदुस्तान की, वो ख़ास तौर पे मानसून, बरसात और जगह पे डिपेंड करती है। अब हम आते हैं वाइल्ड लाइफ पे। इसे हम कहते हैं वाइल्ड लाइफ यानी जीव जंतु। जीव जंतु फ्लोरा एंड फौना में जो फौना पार्ट है वो हम वाइल्ड लाइफ के बारे में बात करेंगे। वाइल्ड लाइफ एनिमल पार्ट, हमारे यहाँ 2000 स्पीशीज है हिंदुस्तान में बर्ड, जो कि 13% है पूरे अगर विश्व का ले लिया जाए, और दो हज़ार पाँच सौ छियालीस, two five four six, two thousand five hundred forty six इतनी मछलियाँ के टाइप्स हैं, जो 12% है पूरे वर्ल्ड का स्टॉक ले लीजिए, 12% हिंदुस्तान में उस तरीके की मिलती है। 5 से 8% हमारे यहाँ एम्फीबियंस हैं, मतलब जो पानी और ज़मीन दोनों में रहते हैं, रेप्टाइल्स हैं और मैमल्स हैं। एलिफेंट यानी कि हाथी, इसको हम हॉट वेट फॉरेस्ट में देखेंगे, आसाम में मिलेगा, कर्नाटक में मिलेगा, केरल में मिलेगा। ऐसी वन हॉर्न्ड राइनोसोरस है, एक जो उसका सींग निकला होता है, ये स्वैम्पी और मार्शी दलदली इलाकों में मिलते हैं आसाम और वेस्ट बंगाल के। इसी तरीके से रन ऑफ कच्छ, यहाँ पर आपको वाइल्ड एस मिलेगा और कैमल, यहाँ पर थार डेजर्ट में ख़ास तौर पे। इसी तरीके से इंडियन बाइसन, नील गाय, ब्लू बुल और चौसिंघा, चार जिसके हॉर्न एंटीलोप होते हैं, गेजल है, ये अलग-अलग डियर के टाइप हैं। डियर मतलब हमारे हिरणों के टाइप अलग-अलग। अब हिंदुस्तान एक ऐसी, ऐसी कंट्री है, केवल यही कंट्री है जहां पर हमको टाइगर और लायन दोनों मिलते हैं। टाइगर भी है, लायन भी है। गिर फॉरेस्ट जो है गुजरात के, वहां पर लायन है, शेर है। जबकि टाइगर की बात करें वो आपको मध्य प्रदेश में मिलेंगे फॉरेस्ट के, और वेस्ट बंगाल के सुंदरबंस और हिमालय रीजन में मिलेंगे ये टाइगर्स। बंगाल, रॉयल बंगाल के बारे में हमने ऑलरेडी बात करी। हिमालय में जाइएगा, वहाँ पर ऐसे मिलते हैं जो एक्सट्रीम कोल्ड में रहते हैं, ऐसे जानवर वहाँ मिलेंगे। तो लद्दाख में जाएंगे, बहुत ज़बरदस्त ठंड होती है वहाँ पे, बहुत ठंडा, ठंडा डेजर्ट है ये। याक है, यहाँ पर बड़े-बड़े बाल वाले आपको बुल्स मिलेंगे, मतलब जैसे हमारे यहाँ भैंसे होते हैं ना, उनमें बाल लगा दीजिए, याक दिखते हैं फिर वो। टिबेटियन एंटीलोप है, भरल है, ब्लू शीप, वाइल्ड शीप है, कियांग है, टिबेटियन वाइल्ड एस। इस तरीके से आईबैक्स है, बेयर है, स्नो लेपर्ड है, और कभी-कभी बहुत रेयर है वैसे रेड पांडा मिल जाते हैं हमको, रेड पांडा इन इलाकों में।
जो रिवर है, लेक है, कोस्टल एरियाज, यहाँ पर आपको टर्टल, कछुए मिलेंगे, क्रोकोडाइल मिलेंगे, घड़ियाल मिलेंगे। अच्छा, घड़ियाल ना हिंदुस्तान में मिलते हैं और किसी भी विश्व के किसी, किसी जगह नहीं मिलते घड़ियाल। बर्ड्स की बात करें, पक्षियों की, तो पिकॉक हो गए, pheasants, ducks, parakeets, cranes, pigeons, ये सारे फॉरेस्ट ऑफ वेटलैंड्स में आपको मिलेंगे हिंदुस्तान के। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ये इसको 1972 में इंप्लीमेंट किया गया था। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, जीव जंतु को बचाने के लिए जो एक्ट बनाया गया 1972, क्योंकि हम लोग कभी-कभी ग्रीडी हो जाते हैं, मारना शुरू करते हैं। गिर फॉरेस्ट ये एक ऐसा है जहाँ पर एशियाटिक लायन आपको लास्ट मिलते हैं गिर में, ये बहुत ही कम रह गए हैं और यही इलाका है जहाँ हमको मिल रहे हैं, क्योंकि मैंने कहा हम लोग कभी ग्रीडी हो जाते हैं तो हम ख़त्म करने लगते हैं। ऐसे भी प्लांट्स हैं। अब आयुर्वेदा तो हिंदुस्तान बहुत फेमस है उसके लिए, तो हमारे पास बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स हैं। 2000 प्लांट हैं जिनको आयुर्वेद में बताया गया है और 500 इनमें से यूज़ हो रहे हैं। World conservation union red list, इन्होंने तीन सौ बावन ऐसे मेडिसिनल प्लांट बताए हैं जिसमें बावन बिल्कुल थ्रेटेंड है और 49 तो बिल्कुल ख़त्म होने के कगार पे है, जिसमें सर्पगंधा है, आपका जो जामुन हो गया, जामुन ब्लड प्रेशर के लिए हो गया, सर्पगंधा जामुन हो गया, बहुत अच्छे इसमें डाइजेस्टिव डायबिटीज़ के लिए हो गया, अर्जुन हो गया, इसके जो लीव्स के फ्रेश जूस है, कान का दर्द होता है उसको ठीक करते हैं, ब्लड प्रेशर को भी रेगुलेट करता है अर्जुन, अर्जुन ट्री। तो सर जितने भी पेड़ हैं ये, ये हमको फ़ायदा करते हैं। ब्लड प्रेशर, बबूल आ जाइए, आई आँखों का सोड़ है और दांतों के लिए सबसे अच्छा होता है। नीम सबसे बढ़िया एंटीबायोटिक है, इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी होती है। तुलसी कफ और कोल्ड को ठीक करता है। इसके कचनार अस्थमा और अल्सर जो हो जाते हैं उसके लिए, इस तरीके से कुछ पेट की प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करता है। तो मेडिसिनल प्लांट्स भी हैं हमारे पास और ये इतने इंपॉर्टेंट है। आप देखिए जितनी भी हमारा पुरानी जो संस्कृति है उसमें इन प्लांट्स, प्लांट्स के बारे में बहुत बात हुई है। तो ये इलाके में कुछ बताना चाहूँगा, ये वाइल्ड लाइफ है हिंदुस्तान के और ये सारी चीज़ें हमारे यहाँ मिलती हैं और कुछ तो ऐसी हैं जो हमारे यहाँ ही मिलती हैं। और हम जाते हैं ज़ू में देखने के लिए, हम जाते हैं अलग-अलग नेशनल पार्क सेंचुरी में इनसे मिलने के लिए, जानने के लिए, क्योंकि ये एक इकोसिस्टम के जैव विविधता के बहुत बड़े, बहुत बड़े कहें कि लिंक है। चाहे लेपर्ड की बात करें, आप टॉर्टोइस की बात करें, तो ये जो एरियाज़ हैं, ये जो लाल लाल आप देख रहे हैं, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है।
ये इलाके इसलिए बनाए गए हैं क्योंकि हम लोग मारते वरते रहते हैं ना, इनको पोकिंग करते हैं, हंटिंग करते हैं, उसके लिए इलाके बना दिए गए हैं। बर्ड सेंचुरीज है, जो ट्रायंगल देखें, नेशनल पार्क्स हैं हमारे यहाँ, नेशनल पार्क्स हैं अलग अलग, और ये केवल यहाँ पर जो इंडेंजर स्पीशीज़ है उन लोग को, उन इन जानवरों को वो एनवायरनमेंट देने के लिए, हैबिटेट देने के लिए, इनका नेचुरल हैबिटेट जो है उसको बना के रखने के लिए हमने ये किया हुआ है। तो संरक्षण फ्लोरा और फौना का, वाइल्ड लाइफ, पशु पक्षी, जीव जंतु, ये ज़रूरी हो जाता है कि, और ये जो संरक्षण हो रहा है ना, ये हमारे लिए है, हमारे बच्चों के लिए हो रहा है। हम अगर चीज़ें ख़त्म कर देंगे तो हम भी ख़त्म हो जाएंगे। जिस तरीके से हम इनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, इनका शोषण दोहन कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं, हमने अपने हमने इकोसिस्टम को ख़राब कर दिया, बिगाड़ दिया है। तेरह सौ प्लांट एंडेंजर्ड है, मतलब ख़त्म होने की कगार पे है, और बीस स्पीशीज़ तो ख़त्म हो ही चुकी है। कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल ख़त्म होने वाले हैं, हम बचाने में लगे हुए हैं। और कॉज क्या है, क्यों ये इनका थ्रेट्स क्या है, वो इसलिए है क्योंकि हम हम ग्रीडी हैं और हम इनको मारते हैं इनका फ़ायदा करने के लिए, क्योंकि स्किन जो होती है या इनके दांत बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। हम पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, बगैर बगैर वेस्ट को, एफ्लुएंट्स को ठीक किए हुए हम उसको पानी में बहा देते हैं। सारी मछलियाँ, टॉर्टॉइज, जितने भी एक्वाटिक एनिमल्स हैं वो मर जाते हैं, और बाकी जो जानवर हैं वो तो बोलते नहीं है ना, हम तो उनको मार रहे हैं, हमको हमको फ़र्क भी नहीं पड़ रहा है। इसी तरीके से हम एलियन स्पीशीज़ लेके आ जाते हैं, है ना। एलियन स्पीशीज़ जो इस इस जगह जेनेटिकली स्ट्रांग नहीं होता, वो उस जगह पे नहीं है। अगर हम ये देखिए घर क्या है, इन सब का घर क्या है वाइल्ड लाइफ का, फॉरेस्ट, हम उनको काट रहे हैं, हम इतनी सारी पॉपुलेशन हो गई, उनको खिलाने के लिए हम कल्टीवेशन का एरिया बढ़ा रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने बहुत कोशिश कर रही है, की है फ्लोरा एंड फौना को बचाने की, क्योंकि सबकी ब्लाइंड आई तो नहीं है। फ्लोरा फौना को बचाने के लिए चौदह बायोस्फीयर रिजर्व्स हमने सेटअप किए हैं इन फ्लोरा एंड फौना को बचाने के लिए। इसके अलावा पैसा और फाइनेंशियल और टेक्निकल असिस्टेंस दिया जाता है, और बहुत सारे ऐसे बोटानिकल गार्डन्स हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया है उन्नीस सौ बावन बावन बानवे से, क्योंकि हमने देखा कि ये सीरियस इशू है। प्रोजेक्ट टाइगर बनाया गया, project rhino, project great Indian bustard, क्योंकि ये जो है बहुत ही एक्सटिंक्ट होने वाले थे, उनको बचाना ज़रूरी है। 89 नेशनल पार्क्स है, 490 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, और जूलॉजिकल गार्डन्स है बहुत सारे, जो जहाँ पर ये नेशनल हेरिटेज है, हमारी नेचुरल हैबिटेट है। सुंदरबन जो वेस्ट बंगाल में है, नंदा देवी उत्तराखंड में है, गल्फ ऑफ मन्नार जो तमिलनाडु में है, नीलगिरीज जो केरला, कर्नाटका और तमिलनाडु में है, इन सबको हमने नेटवर्क में लाया है जो कि बायोस्फीयर रिजर्व्स है, बायोस्फीयर रिजर्व्स में, क्योंकि ये सारे इलाके ऐसे हैं जो बहुत रिच है और रिच हो सकते हैं।
अगर हम इनको कंजर्व करें, बचाएं। तो चौदह मैं आपको बायो रिजर्व्स की लिस्ट बता देता हूँ। ये सारी लिस्ट है, Sundarbans West Bengal, Simlipal Orissa, Gulf of Mannar Tamil Nadu, Dihang Dibang Arunachal Pradesh, Nilgiris South India में, डिब्रू साइखोवा अरुणाचल प्रदेश में, नंदा देवी उत्तराखंड में। यहाँ पर अब इलाके भी देख रहे हैं, अगस्त्या मलाई केरल और तमिलनाडु में, नौकरेक मेघालय में, कंचनजंगा सिक्किम में, कंचनजंगा ये वाला। और उसके बाद फिर आइए Great Nicobar, Bay of Bengal, Pachmarhi Madhya Pradesh, Manas, Manas हो गया आसाम में। फिर छत्तीसगढ़ में अचनाक मार, अमरकंटक, ये हो गया। ये हमारे अलग अलग बायो रिजर्व्स हैं। बहुत अच्छे ऐसे इलाके हैं जहाँ पर आप माइग्रेटरी बर्ड्स देखते हैं। ये हमारे मेहमान हैं जो आते हैं यहाँ को, हमारे इलाकों को आबाद करने के लिए, कुछ समय के लिए आते हैं, हमें इनकी इज्जत करनी है। ये हमारे मेहमान हैं, कुछ समय के लिए आते हैं, यहाँ पर ये प्रजनन करते हैं और उसके बाद ये हमें शुक्रिया करके चले जाते हैं। अगर हम इनका नुकसान करने लगे जो हम कर रहे हैं, तो हम अपने इंडिया की जो संस्कृति है वो नहीं पालन कर रहे हैं। तो हमने क्या जाना, वर्जिन वेजिटेशन ऐसी जो अलग से दी गई है। वर्जिन वेजिटेशन मतलब जिसको टच नहीं किया गया, हिंदू मतलब लोगों ने इसको टच नहीं किया है, वो वहाँ पर पैदा होते हैं और जो भी चीज़ें यहाँ बनती हैं उन्हें हम इंडिजिनस या देशज एंडेमिक कहते हैं, जो बाहर से आते हैं पेड़ पौधे, उनको हम एग्जॉटिक कहते हैं। फॉरेस्ट रिपोर्ट अगर 2011 की बताऊं तो फॉरेस्ट कवर इंडिया का 21 परसेंट है, बहुत ही कम है, कम से कम 40 परसेंट तो होना ही चाहिए, बहुत ही अलार्मिंग है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर में दिया गया। गिर फॉरेस्ट जो है यहाँ पर एशियाटिक लायन आखिरी है जो यहाँ पर रह रहे हैं, ये इनकी इनका घर है। ये बात हुई इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।